बाब नंबर तेरह। नहीं हूँ कोई इनाम जिसे जीत जाओ। कंदीलें रोशन थी, शादियाने खुशी के बज रहे थे। कमरे के कोने में सुकड़ी सिमटी सुर्ख चुनरिया ओढ़े एक दुल्हन बैठी थी। किसी ने कहे दुआ या हुर्फ, किसी ने याद किए इज़दवाजी ज़िंदगी के बाब तल्ख। मारे तशवीश के दुल्हन के हाथ हुए बर्फ़। फिर धीरे धीरे हुआ शोर बुलंद। मुसन्निफ़ ने किया तारीख का एक स्याह बाब कलमबंद। जामागोइयाँ हुई कई सरगोशियाँ भी। फिर दुल्हन के कानों तक ये बात पहुँची। दूल्हा निस्बत से इनकारी था। दुल्हन के किरदार के मुतल्लिक उसका फरमान जारी था। कई लम्हे वो साकिन रही, कई लम्हे इनकारी रही, फिर मासूम और बेचारी रही। फिर यकदम हुआ उसका चेहरा सुर्ख। दूल्हे ने कहे उसके बाप को कुछ लफ्ज़ गलत। संभाले सुर्ख लिबास ढोए गहनों का भार, उठे उसके कदम कमरे पार। आँगन में बैठा घुटनों के बल बैठा था उसका बाप सवाली। उसके सामने खड़े मर्द का था चेहरा खाली।
जो तुम चाहते हो फरार रुसवाई से, भरो मेरी जेबें हर किस्म के इशरत दुनियावी से।
नहीं हूँ कोई इनाम जिसे तुम जीत जाओ। उर्से लिबास में सुर्ख चुनरिया ओढ़े लड़की ने आवाज़ उठाई, नहीं हूँ कोई बोझ जिसे ढोए मेरे ख़ानदान का मर्द, नहीं कोई कलंक जिसके वास्ते रोए सब संग। कदम बढ़ाए, मुआशरे के नाम निहाद इकदार गिराए, आंखों में उम्मीद के दिए जलाए। वो कह रही थी गर्दन उठाए, हाँ ख़ानदान की इज्जतों का टोकरा उठाए। निस्बत मेरी तय थी तुमसे, मुआहिदा नहीं कारोबार का कोई। अगर मेरा किरदार है खाली तो तुम तुम्हारा दायरा निरा बेकारी। कानों के तुम कच्चे हो, लालच के बेहद पक्के हो, मेरे सामने ज़ाहिर हटकंडे हो। महफिल में फिर आवाज़ उठी, किसी ने भेजे ताने, कोई बरसाए लानतें। गैरत पे फिर आए हुर्फ, गला घोंटने को आ गए आए नाम निहाद मर्द। माज़ी की वो दुल्हन आगे आई, बाप के सामने घुटने और हथेली फैलाई। नहीं हूँ कोई इनाम जिससे कोई जीत जाए, हूँ मैं फ़ख्र आपका, कहा उसने बाप को सीने से लगाए। नाम के मर्दों ने जो गर्दन की ओर हाथ बढ़ाए, मजमे में चारों ओर उठी हाय। किसी भाई का वो बाजू था जो बना था ढाल, घर के मर्द के सामने बाहर वाला लाज़मी होवे शर्मसार।
गैरत पे अगर कत्ल होवे, मर्द की फिर सबसे पहले गर्दन उतरे। मैं हूँ ढाल, मैं हूँ जवाब में सवाल, मेरे घर की औरत मेरा मान।
यूँ जो हर ऐरे गैरे हाथ रुकने लगे, बेटियाँ क्यों नाम निहाद गैरत पे कटने लगे। मर्द को भी कोई अदब सिखावे, मुआशरे की सब रस्म सिखावे। कोई उससे हर उठती उंगली हर गलीज़ नज़र पे अपनी औरत से पूछना सिखावे। फिर हर गलत मर्द।
बादल होगा, हर बुरी नज़र वाला कासबीन में शामिल होगा, फिर हर मर्द में इत्माद आवे, फिर हर कमसुन बच्ची भटकने से बच जावे, गर्दन उठाकर गलत को आंख दिखाकर नहीं हूँ किसी का इनाम जिसे तुम जीत जाओ कह पावे। स्याह आसमान से तड़तड़ाती बरसती बारिश में सुर्ख रंग के लंबे गाउन वाली लड़की कई लोगों के नरगे में थी। उसकी गर्दन भी उंगलियों के निशान थे, कुछ खरोचें भी, आंखें सूजी हुई थीं। शहद रंग लंबे बाल चेहरे और कंधे के आगे आ रहे थे। बारिश उससे भिगो रही थी। उसके हाथों में हथकड़ियाँ थीं। वो इनकारी अंदाज में चल रही थी। फर्श पे फिसल कर आता सुर्ख गाउन बेकदर हो रहा था। उसके बाजुओं पे जो गिरफ्त थी बेहद सख्त थी। लड़की के बाजू जैसे चल रहे थे, घास पे चलते हुए उसे जैसे ठोकर लगी वो जूता टूट गया। उससे रुकना चाहा मगर कोई उसके लिए नहीं रुका। उसे घसीट कर ले जाया जा रहा था। जले हुए बाजू में उठता दर्द बर्दाश्त से बाहर था। कोई बड़ा ही शाही दरवाज़ा था। उस दरवाजे के पार लड़की की दुनिया बदल कर रह गई। कैमरे, फ्लैश लाइट्स, आवाज़ें, माइक्स, लोग, जुमले, गाड़ियाँ, सब कटमट हो रहा था। बस एक बात यकीनी थी, आज की रात मामूली नहीं थी। आज की रात कई ज़िंदगियाँ तबाह होने वाली थीं। police की गाड़ियों के बजते सायरन उसका दिमाग माउफ कर रहे थे। बरसती बारिश में ये मंजर एक अजीब सी दहशत दिल में बिठा रहा था। लोग उससे सवाल कर रहे थे, लोग तंज कर रहे थे। लड़की की समातें सुन थीं। उससे पलक झपक कर मजमे को देखना चाहो, सब धुंधला था। लोगों का जम्मे गफीर था। कैमरे थे, माइक से वो कहाँ था। मौजूदा दिन से कुछ रोज़ कबल हाथों में दो सफरी बस्से उठाए अपने साथ चलती सीनिया को मुख्तलिफ हिदायत देते हुए बशर का चेहरा सपाट था। दरवाजे पे खड़े होकर उससे किसी लड़की को बुलाया, बैग्स उसके हवाले किए और उससे घर जाने को बोला। वो वो अब घंटी बजा रहा था। चादर में लिपटी लड़की की हथेलियाँ पसीने से भीगने लगी। चादर के अंदर चेहरे पे इज़्तिराब था। उसी पल दरवाज़ा खुला और ज़ैग़म बाहर आया। उसकी आंखें सुर्ख थीं और चेहरा मलाल में डूबा। उससे बगैर कुछ कहे रास्ता दिया और उन दोनों को अंदर आने दिया। बशर एक तरफ खड़ा रहा और अंदर औरतों को रोते देख सीनिया एक और इम्तिहान का शिकार हुई। वो उस इंसान के लिए कैसे रोती, कैसे दुख मनाती जिसकी तरफ से दिल कट्टा था। वो दरवाजे पे खड़ी रही। बरामदे में बैठी अम्मा ने उसे देखा तो फ़ौरन उठकर उसके पास आई, उसे गले लगाया और ऊंचा ऊंचा रोने लगी। पूंछ की आंखें भी गीली थीं और सीनिया पत्थर का बुत बनी अपनी अम्मा के साथ खड़ी रही। यहाँ तक कि उरूज की माँ और उरूज ने उस पर फटकार बरसानी शुरू कर दी। बीच महफिल में उसे अब्दुल्ला के नाम के ताने मिले। कहा गया वो कभी भी बलाज के साथ सच्ची थी ही नहीं।
और इस वक्त भी उसे अपने शोहर की मौत से फ़र्क नहीं पड़ता, क्योंकि अब्दुल्ला वापसी का अंदिया दे चुका है। कई बार हिद्दत और जुमलेबाजियों का जवाब इंसान इससे नहीं देता, क्योंकि वो एक ऐसी जहन्नुम देख आया होता है कि लोगों के लफ्ज़ों की सेक उसे छू भी नहीं पाती। जीनिया आंखें में जवाब दिए बगैर खड़ी रही, जो ज़िंदगी उसने गुजारी थी। चंद पल बाद उससे खुद को पलटते देखा। औरतें उसे मज़ीद कोस रही थीं, क्योंकि खामोशी से पलट गई थी। लोगों को लगता है अगर किसी इल्ज़ाम पे आप खामोश रहें तो उसका मतलब ये है कि आपने वो काम किया है। लोग नहीं जानते खामोश रहने वाला उन पे बाकायदा लानत भेज कर जा रहा होता है। वो वापस दरवाजे तक आई थी। गूंज और अम्मा उसके हक में थी। उसी लम्हे बरामदे वाले कमरे से नवाब हाकिम बाहर आए। हमेशा जैसे या शायद बदले हुए उन्होंने एक पल सीनिया को देखा। वो भी उन्हें देखकर ठहर गई थी। फिर वो आगे आए, अपनी बहन और रूज को सख्त नज़रों से देखा जब तक उसे कोस रही थी।
मेरी बेटी पे बात करने से पहले सौ दफ़ा सोचा करें अदी, और अपनी बेटी को तमीज़ सिखाएं। नहीं सीख सकती तो मेरे घर दोबारा भेजिएगा मत। मेरे लिए मेरी बेटियां पहले आती हैं।
ठंडे ठार लहजे में कहते वो आगे बढ़ाए। साकित खड़ी सीनिया को अपने बाजुओं के हाले में लिया। उनके मुताबिक ही उनकी बेटी के लिए सबसे तकलीफ दह लम्हा था। जीनिया ने लरज़ते हाथ उनके गिर्द बांधे। हाकिम ने उसके सर पर हाथ फेरा। उनकी आंखों में नमी थी।
अल्लाह तुम्हें सब्र दे मेरी अच्छी बेटी।
वो हन्नूज़ साकित थी। अब्बा कब उससे अलहदा हुए, कब वो शहर टूटा, कुछ खबर नहीं हुई। कब उसका हाथ पकड़े वो उसे बाहर गाड़ी तक लाए, जीनिया को कुछ भी समझ नहीं आया सवाए इसके कि ज़िंदगी में पहली बार अब्बा उसकी तरफ थे। वो हौसला जो उससे मिला था वो पहाड़ों जैसा था। वो धाड़ जो उसे नसीब हुई थी उसका कोई सानी नहीं था। उसे लगा था वो खड़े खड़े मैदान फतह कर सकती है क्योंकि उसका बाप उसके साथ था। घर आने के बाद अजीब सी खामोशी तारी रही। कोई किसी से बात नहीं कर रहा था। हर कोई किसी कोने कुदे में मुंह छुपाता फिर रहा था। रात चढ़ आई थी जब सीनिया हाकिम घर के पिछले हिस्से में चली आई। अम्मा और दादी की हज़ार नसीहतें वो चुपचाप सुनती रही थी और जब उन्हें यकीन हो गया कि उसके दिमाग में वाकई कुछ हो गया है तब वो खामोशी से रोटी के टुकड़े लिए पिछले सहन में आ गई। रात ठंडी थी, आसमान पे सितारे जगमगा रहे थे, सहन में पत्ते गिरे हुए थे और वो पंजों के बल उस स्याह रंग के कुत्ते के आगे बैठी थी। वो उसे नहीं भूला था। उसे देखते ही वो सीनिया के पैरों को चाटने लगा, फिर दुम हिलाने लगा। वो चुपचाप रोटी के छोटे छोटे टुकड़े उसके आगे डालती रही।
सुना है आज अब्बा ने तुम्हारी तरफदारी की।
अपने आप से आती आवाज़ पे उससे मुड़कर देखा। हाथ में चाय के दो मग लिए बशर उसी तरफ आ रहा था।
अब्बा को अंदाज़ा हुआ है कि उन्होंने मेरी शादी बलात से करवा कर कितना गलत किया। उससे एक मंग ले लिया।
और तुम्हें अब तक ये अंदाज़ा नहीं हुआ कि तुमने मुझसे बातें छुपाकर कितना गलत किया।
जीनिया गहरी सांस भर कर रह गई। थोड़ी देर बाद वो दोनों चारपाई पे एक दूसरे के आमने सामने बैठे हुए थे। बशर संजीदगी से उसे सुन रहा था। तकरीबन पंद्रह मिनट तक वो उसे सुनता रहा। मुकम्मल यकसुई और संजीदगी से वो खामोश हुई तो बशर चंद पल बाद बोला,
तुम चाहे कुछ भी कहो ज़ैनी, तुम्हें मुझे बताना चाहिए था। मैं तुम्हारे इस रवैये से बहुत बुरी तरह हर्ट हुआ हूँ।
उससे आखिर में बस यही कहा,
मैं तुम पे दोबारा एतबार नहीं कर सकूँगा। अगर उसने तुम्हें तलाक दी थी या फिर तुम्हारे साथ बुरा रवैया रखा था, तब भी मुझे और अब्बा को ये जानने का हक था। तुम्हारे आगे पीछे हम थे।
अंधेरे में पिछले सहन की तरफ आती गूंज ठटक कर रुक गई। बशर के अल्फाज उसके कानों में शीशे की तरह खुले।
मैंने सारे ख़ानदान से लड़कर तुम्हारी ख्वाहिशात के सामने हार कर तुम्हें भेजा इसलिए ताकि तुम मुझे ये दिन दिखा सको।
तुम मेरी पोजीशन नहीं समझ रहे हो बशर।
बको मत।
उससे बुरी तरह झिड़का।
जो तुमने किया है मैं उसे किसी तरह कभी भी माफ़ नहीं करूँगा। और अब जब बाकायदा तौर पर तुम्हारी उससे जान छूट गई है तो अपना मुंह बंद रखो। जो होगा अब मैं देख लूँगा। और खबरदार, अब अगर तुमने इस्लामाबाद जाने का नाम लिया या फिर कोई और ऐसी बकवास की, मेरा दिमाग वैसे ही बहुत घुमा हुआ है।
जीनिया खामोशी से उसके चेहरे पर कुछ खोजती रही। ये वो तरीका नहीं था जिससे बशर मामलात हल करता था। इसमें कुछ बेहद मुख्तलिफ था। दीवार के साथ लगकर खड़ी गूंज अब तक साकिन थी। तुम अब्दुल्ला से क्या कहकर आए हो बशर? सवाल था कि क्यों? बशर के इस चेहरे से सारे रंग रुखसत हुए। जीनिया बस उसका चेहरा दिख रही थी। तुमने क्या किया है बशर, मुझे सब बताओ। उसके गले में गिल्टी से उभर कर मधूम हुई। खुश लबों पे जुबान फेरी। दीवार के साथ लगकर खड़ी गूंज का रुआ रुआ समात बन गया।
कुछ वक्त कबल वो गांव आया था। दादा ने मुझे भी बुलवाया, लेकिन दादा ने उससे ये नहीं बताया कि हमने तुम्हारी शादी कहीं और कर दी है।
उसे धीमे लहजे में कहना शुरू किया।
मैं उससे अकेले में मिला। मुझे ऐसे लग रहा था वो जान छुड़वा रहा है। ये सच ही है ज़ैनी, उसे तुमसे शादी करने में कोई इंटरेस्ट नहीं था। वो बस फॉर्मेलिटी निभा रहा था।
जीनिया बेतासुर चेहरे के साथ सुनती रही।
वो जिता रहा था कि वो तुम्हारे लिए आया है। उससे बीच महफिल में तुम्हारी उससे की जाने वाली कॉल का जिक्र किया। मुझे ये बताया कि किस तरह तुम उससे शादी के लिए मरी जा रही हो। मैं जज नहीं करूँगा तुम्हें। तुमने उससे कॉल की, अच्छा किया। उसे तुम्हारे साथ गलत किया।
उसने जीनिया का चेहरा देखा, वो बेतासुर था, मगर आंखों में खिड़कियाँ थीं। वो सरे महफिल उसके किस्से सुना रहा था ताकि उन्हें जलील कर सके, मगर जलील होने वालों में जीनिया हाकिम भी तो थी। वो हर दफ़ा इंतकाम चुनकर उसे पस पुश क्यों डाल देता था।
वो एक एहसान जताने आया था, या शायद नहीं। हाँ, एक बात मैं कह सकता हूँ कि अगर उसकी शादी तुमसे नहीं हुई तो उसे फ़र्क नहीं पड़ेगा। ये सब उसने मुझ पर बेहद वाज़ेह कर दिया था, लेकिन फिर कुछ दिन कबल उसका फ़ोन आया था।
ये उस दिन का जिक्र है जब सुर्ख गाउन के सामने बैठकर कैस गंभीर ने इतराफ़ किया था कि उसकी मंगेतर जैसी वफा उससे कोई नहीं कर सकता।
वो उस दिन बहुत हर्ट लगता था। उस दिन उसने तुम्हें फॉर ग्रांटेड नहीं लिया था। वो बहुत सीरियस था, शायद उसके साथ कुछ बुरा हुआ था। उस वक्त मुझे लगा उसे तुम्हारी कदर आ गई थी। कल रात मेरी उससे फिर बात हुई।
और तुमने उससे कहा कि आओ मेरी बहन से शादी कर लो, क्योंकि तुम्हें पता चल गया था बलाज मर चुका है। जीनिया उसकी बात काट कर तहम्मुल से बोली। वो गुस्से में नहीं थी, वो चीखी नहीं थी। अपने आसाब पे काबू पाना अगर कोई खेल था तो जीनिया उसे सीख रही थी।
हाँ, मैंने उससे कहा कि दो माह नहीं छः माह बाद आए और शादी की तारीख ले जाए। मैं दुनिया को इस वक्त एक बेगैरत और अजीब आदमी लग रहा हूँ, लेकिन यकीन करो ज़ैनी, मैं तुम्हें बस वो देना चाहता हूँ जिसकी तुमने ख्वाहिश की। एक लंबे अरसे की रियाजत के बाद बिलाखिर अब्दुल्ला आ रहा है। मुझे यकीन है तुम उसे बदल दोगी, वो तुम्हारे साथ अच्छा रहेगा। मैं मैं अब्बा, दादा और ख़ानदान को देख लूँगा। जो कुछ भी बलाज ने तुम्हारे साथ किया उसे भूल जाओ और एक नई शुरुआत करो। जो मैं तुम्हें सारी ज़िंदगी नहीं दे सका वो अब दे सकता हूँ।
वो टुकर टुकर बशर का चेहरा देखती रही। हाँ, इस सब के पीछे उसकी कोई खुदगर्जी नहीं थी, मगर वो बेवकूफ़ आदमी नहीं जानता था वक्त बहुत कुछ बदल देता है और इसी वक्त ने ज़ीनिया हाकिम का दिल अब्दुल्ला के लिए बदल दिया था।
तुम फिक्र मत करो, मैं उसे संभाल लूँगा। तुम्हें अंधे कुएं में नहीं धकेलूँगा। लेकिन अब्दुल्ला तुम्हारी ख्वाहिश रहा है, मैं चाहता हूँ उसे तुम्हें दे दूँ। तुम क्या कहती हो?
वो रुक कर एक उम्मीद से उसे देखने लगा। गूंज भी उसके जवाब की मुंतज़िर थी। उसने तुम्हें ये बताया कि अपनी मंगेतर के बाद वो एक और शादी करने का इरादा रखता है? बहुत देर बाद वो आम से अंदाज से बोली। बशर ठहर गया।
ये तुमसे किसने कहा?
अब्दुल्ला ने। यूँ समझ लो कि मैंने उसे दोबारा कॉल की थी।
वो ऐसा नहीं कर सकता। उसने मुझसे वादा किया था वो तुम्हें खुश रखेगा।
हाँ, लेकिन उसने ये वादा भी नहीं किया था कि मेरे साथ वो और किसको खुश रखेगा। उसने गहरी सांस से बशर का चेहरा धुआं धुआं होता देखा। तुम उसे इतना नहीं जानते जितना तुम्हें लगता है। अब्दुल्ला पर्द दर पर्द खुलता है। उसे जानने में कुछ वक्त लो, फिर जो तुम चाहोगे मैं वो करने के लिए तैयार हूँ। फ़िलहाल अब्दुल्ला का जिक्र वो इसी तरह ख़त्म कर सकती थी, सो उसने कर दिया। वो यहाँ एक लंबी छुट्टी पे आई थी। बहुत जल्द वो बशर को अब्दुल्ला से हाइप कर सकती थी। क्या शय है ये ख्वाहिशात। एक वक्त में इंसान उनके हसूल को हलकान हुआ जाता है और एक वक्त बाद वो उनसे भागता है और बचाव का सामान पैदा करता है। और ऐसे कई इस बात के बाद भी इंसान को अपने फैसले सबसे दुरुस्त लगते हैं। हाँ हाँ।
ये बेवकूफ़ और दोगली मखलूक। आधे अरब की आंखों के आगे एक सफ़ेद पन्ना था। उस सफ़ेद पन्ने पर एक बेरंग खाका था। एक अधेड़ उम्र मर्द और उसके सामने बैठा कमसुन बच्चा। रफ्ता रफ्ता खाके में रंग भर गए। अल्लाह के हुक्म से उनमें रूह फूंकी गई और अब वो खाके के पुतले नहीं, इंसान थे। दो जीते जागते इंसान थे। तीसरा इंसान उनकी दाईं तरफ था। हातिम, तुम एक बार फिर अपने घर बात करो ना। ये कैसे हो सकता है वो हमें कबूल ही ना करे? अब एक लंबा वक्त हो गया है। रसाली आंखों वाली अरब औरत मोहब्बत के चक्कर में सहरा छोड़ जिस समंदर के पीछे आई थी वो खारे से भी ज़्यादा खारा था।
यहाँ आना तुम्हारी चॉइस ना, मुझसे शादी और ये
उससे बेड की एक तरफ बैठे दस साल बच्चे की तरफ इशारा किया।
ये भी तुम्हारी चॉइस थी। आज़ाद माहौल से उठाकर तुम्हें घर पे लाकर नहीं बिठाया, कारोबार दिया है तुम्हें, शोहरत है तुम्हारे पास, और इस सब के बदले तुम्हें सिर्फ और सिर्फ मुझसे वफादार और ताबेदार रहना है, और इन सब के बदले सिर्फ और सिर्फ तुम्हें जहाँ रखूँ वहाँ रहना है।
वो अपनी जगह से उठकर आई, उससे करीब आकर बैठी, उसके कंधे पे हाथ रखा, आंखों में मोहब्बत भर ली। मैं ये सब हमारे बेटे के लिए कह रही हूँ। तुम चार से पाँच माह में एक दफ़ा यहाँ आते हो। बराक तुम्हें मिस करता है, वो तुम्हें अडोर करता है, उसे ज़रूरत है तुम्हारी। हातिम अपनी जगह से उठ खड़े हुए, एक बेजार सी निगाह अपनी बीवी पे डाली। बारह साल कबल वो महबूबा थी, खूबसूरत भी लगती थी और काबिल बर्दाश्त भी। आज वो उनके लिए कुछ भी नहीं थी। वो सऊदी अरब जाते रहते थे और अपने किसी दोस्त के तवस्सुत उनकी मुलाकात इस से हुई थी। वो एक मिडिल क्लास घराने से थी और उन दिनों उसका मॉडलिंग करियर उरूज पे था। इस्सा हार्डकोर फेमिनिस्ट थी। हातिम और उसकी मुलाकातों का सिलसिला चल निकला, मगर हर दफ़ा हर मुलाकात के बाद वो मर्द इस हकीकत को झुठला नहीं सका कि उस औरत के ख़यालात और उसका काम वो उससे सख्त इख्तिलाफ़ रखता है और रखता रहेगा। उन दोनों के दरमियान शादी से कबल बहुत झगड़े हुए। वो इस तरह के गैर मर्दों से मेल मुलाकात और उसके इस पेशे से सख्त मुखालफत रखता था। हाँ, मगर ये एक हकीकत थी कि उसे इस औरत से मोहब्बत भी थी। वो उसका ख्याल रखता था, उसकी हिफाजत करता था और उन्हीं दिनों उसने अपनी टेक्सटाइल कंपनी में उसे शरीक कर लिया। इस तरह की ज़िद और आंसुओं के आगे हार कर उससे शादी भी कर चुका था। निकाह अलबत्ता खुफिया रखा गया। वो सऊदीया से उसके साथ पाकिस्तान आ गई, मगर वो हातिम की ज़िंदगी का सबसे गलत फ़ैसला थी। चंद ही माह के अंदर अंदर उसे अपने महबूब शौहर में खामियाँ दिखने लगी और उसे अपने हकूक़ सल्ब होते हुए महसूस हुए। हातिम ने हर तरह से उसका ख्याल रखा, मोहब्बत निछावर की, मगर वो शौहर को पालतू जानवर बना कर रखना चाहती थी, जो कि मुमकिन ना हो सका। उसके और हातिम के दरमियान दूरियाँ आ गई। वो ना चाहते हुए भी इस ज़ुबान दराज और नाफरमान बीवी से दूर होता चला गया। इस्सा ने ना खुद को बदला था, ना वो बदली। अब उन दोनों का ताल्लुक खोखला था। इससे अपने मफादात की खातिर उससे जुड़ी थी और हातिम शायद दूर कहीं उसे आज भी उम्मीद थी कि औरत बदल सकती है। वो उससे मोहब्बत छोड़ चुका था। इंसानियत और शफ़क़त बाकी थी और उससे आज भी उसी शफ़क़त की नज़र से देखता था और आज भी उसके दिल में वही इंसानियत थी जिसके तहत वो शादी निभा रहा था। माजी के किस्सों पर सुरमाई राग डालते हुए हाल के रंगों में वापस आते हैं।
वो मेरा बेटा है इसना, उसे क्या चाहिए, उसके लिए क्या बेहतर है तुमसे बेहतर तरीके से समझ सकता हूँ।
उन्होंने गर्दन फेर कर बराक को देखा, वो खामोशी से उन्हें ही तक रहा था।
तुम्हें मुझसे कोई शिकायत है बराक?
उसके पास आकर बैठे मोहब्बत से अपने बेटे को तका। वो महरूमियों को हमारा बच्चा, वो पीस मेकर बच्चा अपने माँ बाप के दरमियान इख्तलाफात की वजह नहीं बन सका और महज मुस्कुरा दिया।
देखा, वो ठीक है और खुश है। वो एक दिन वहाँ सिकंदर बनकर जाएगा, मैं लेकर जाऊँगा इसे, और अगर मैं नहीं लेकर जा सका तो बराक तुम खुद जाओगे। तुम मेरे बेटे के लिए फिक्रमंद होना छोड़ दो।
उस रोज़ हातिम नहीं जानते थे चंद साल बाद वो उसे वहाँ लेकर जाने का सोचेंगे भी नहीं। खाके में बराक हनीफ का नक्शा बेरंग होता गया। ये वो दिन था जब बराक ने पहली बार बाप और माँ दोनों की सुनी और फ़ायदा हुआ। इस बार बाबा जाते हुए मुस्कुराते हुए गए थे। मम्मी का मूड कई दिन अच्छा रहा था। ये वो दिन था जब उसने सुनना शुरू किया था और अंत कहीं नज़र नहीं आ रहा था। चंद साल बीते और ज़िंदगी की पेंटिंग में मुख्तलिफ रंग भरते चले गए। वो बच्चा बाप की मोहब्बत के लिए तरसा बहुत था, मगर कहा नहीं। वो माँ के लिए एक अच्छे शोहर की ख्वाहिश रखता था और उससे इस ख्वाहिश के लिए उम्र से ज़्यादा मेहनत की। ख्वाहिश मारकर दिल की दिल में रखकर अपने तमाम दर्द अपने आप तक महदूद रखते हुए उससे ज़िंदगी के कई साल गुजार दिए। पेंट हाउस के उस एक कमरे में दो किरदार थे। खाका बेरंग था, मगर दीवार पे लगी पेंटिंग से सारे रंग खींच कर उतारूं, छड़ी घुमाऊं तो किरदारों के खाके एक बार फिर रंगीन हुए। हातिम नवाब बराक के सामने बैठे हुए थे। वो दीवार के साथ लगकर खड़ा था, गर्दन झुका रखी थी। हातिम ने अपना मोबाइल निकाल कर मेज़ पे रखा। स्क्रीन पे एक लड़के की तस्वीर चमक रही थी। गंदमी चेहरा, स्याह आंखें, घुंघराले बाल और चेहरे पे हल्की सी मुस्कुराहट। वो अठारह साल की उम्र में भी लोगों को मरऊब करने की सलाहियत रखता था।
अब्दुल्ला ज़मान।
उन्होंने तारुफ करवाया। बराक आगे आया, झुककर मोबाइल पे एक निगाह डाली। उससे हाथ बढ़ाकर मोबाइल उठाना चाहा।
इस दुनिया में अगर मुझे सबसे ज़्यादा किसी से मोहब्बत है तो अब्दुल्ला है।
उसका हाथ साकित हो गया। उसे नासमझी से बाप को देखा।
मैंने उसे बेटों की तरह समझा है, शायद इससे भी बहुत ज़्यादा। कोई तकलीफ़ उस पर है, इससे पहले मैं उस वजह को ही ख़त्म कर देता हूँ।
बराक घुटनों के बल नीचे बैठ गया। मोबाइल पे चमकती तस्वीर देखी, फिर तस्वीर स्लाइड की। बराक ने उस तस्वीर को देखा। वहाँ कोई सत्रह सतारह अठारह बरस का लड़का था और उसके साथ हातिम खड़े थे।
लड़के की स्याह आंखें बेहद रोशन थीं, लबों पे एक जानदार मुस्कुराहट थी, मगर बराक उस लड़के के कंधों पे फैला अपने बाप का बाजू देख रहा था। वो उसके साथ मुस्कुरा रहे थे। ये लम्हात बराक को कभी मयस्सर नहीं रहे थे। वो चुपचाप उस तस्वीर को देखे गया। कैसा दर्द था जिससे उसके दिल के अंदर कुंडली मार ली थी। उसे लगा था किसी ने उसके दिल को मुट्ठी में लेकर दबाया हो। वो चुपचाप उस तस्वीर को देखे गया।
तुम्हारा कॉलेज बदल दिया है, अब तुम वहाँ जाओगे जहाँ ये जाएगा। तुम साया बनकर इसके साथ रहोगे और इसकी हिफाजत करोगे। तुम आज से इसके मसीहा रहोगे। मेरा कॉलेज, मेरे दोस्त और मेरा करियर।
वो आंखें झुका कर पूछ रहा था।
जगहें और लोग तब्दील करते रहना चाहिए।
टांग पर टांग चढ़ाए क्रोफर्ड से कहा।
वो मेरा भांजा नहीं है, अब्दुल्ला मेरी औलाद है। उस पर कोई मुसीबत, कोई बुरा वक्त नहीं आना चाहिए। तुम इस अमर को यकीनी बनाओगे कि उस पर इस शहर में कोई बुरा वक्त ना आए।
वो हनूज़ खामोशी से टुकर टुकर तस्वीर को देख रहा था। वो हाथ और मुस्कुराहट वो गलत जगह थे। इस सब का हकदार बस बराक था।
कुछ वक्त बाद चंद साल गुजर जाए तो तुम इसे अपनी प्रॉपर्टी में से रकम दोगे ताकि वो कारोबार करे। वो कारोबार में तुमसे भी आगे जाएगा बराक। तुम उससे नहीं मिले, जब मिलोगे तुम्हें भी यकीन आ जाएगा कि वो कितना गैर मामूली है।
चंद लम्हे बेहद खामोशी में कट गए। खिड़की से अंदर आती अलविदा कहती जामनी किरणें बराक के चेहरे और आधी मेज़ पर पड़ रही थी। हातिम के सामने यूं तो वो सवाल कम करता था, मगर आज जाने उन्हें क्यों लगा था बराक कुछ बोलेगा।
और बदले में मुझे क्या मिलेगा?
सोलह साल लड़के ने गर्दन तिरछी करके अपने बाप को देखते हुए पूछा।
हर काम की एक कीमत होती है बाबा।
एक लम्हे को, बस एक लम्हे को उनका दिल काम कर रह गया था। बराक हनीफ को अपना नाम न देकर भी, उसे दुनिया से खुफिया रख कर भी वो उससे अपना खून नहीं छीन सके। स्याहकारी में वो अपने बाप से ज़्यादा स्याह था, रियाकारियों में उसका दर्जा आला था। वो कई लम्हे कुछ कह नहीं सके।
क्या चाहिए तुम्हें? मेरा हिस्सा, मेरा नाम, इस शहर में आपकी तमाम जायदाद, और जहाँ से मेरा ताल्लुक निकलता है वहाँ वापसी।
बेहद हल्की और दावेदार आवाज़ में अपना मुद्दा सुनाया गया। गर्दन अब भी नहीं उठाई।
तुम्हारा नाम एक दिन तुम खुद वापस लोगे। जहाँ से तुम्हारा ताल्लुक निकलता है वहाँ जाने के रास्ते हमवार करो, और इस शहर में मेरी तमाम जायदाद तुम्हारी माँ के नाम है, तो वापस ले लें।
वो गर्दन झुकाए सहूलत से बोला। हातिम का सांस सीने में अटका था। ये लड़का अपनी माँ का भी नहीं।
मुझे उस सब की ज़्यादा ज़रूरत है और हक भी।
हातिम गहरी सांस लेकर रह गए। कमीज़ के अगले दो बटन खोले, उन्हें घुटन होने लगी थी।
तुम्हें हर वो शय मिलेगी जो तुम्हें चाहिए, लेकिन तुम अब्दुल्ला के साथ कोई दगा नहीं करोगे। वो जो कहेगा, जैसा कहेगा, तुम्हें सब करना होगा। अगर तुम मेरे बेटे हो तो तुम मेरे खिलाफ नहीं जाओगे।
बराक खामोश रहा। उसकी चुभती हुई नसें अब उस तस्वीर पे जमी थी, जो जगह अपने बाप के करीब उससे चाह कर भी नहीं मिल सकी, वो उस लड़की को क्यों मिल रही थी। कई मिनट बाद वो कमरे से बाहर निकला तो दरवाजे पे खड़ी इसना बेकरारी से उसके करीब आई। उसके कंधे पे हाथ रखा।
क्या कहा तुम्हारे बाबा ने? बराक ने थकी थकी नज़रें उठाकर उन्हें देखा।
हुक्म सुनाया, हमेशा की तरह। मुझे मानना पड़ा, हमेशा की तरह। मैं ये सब कुछ आपके लिए करता हूँ मम्मी, मुझे किसी और शय से कोई गर्ज नहीं है। मैं सब कुछ आपके लिए बर्दाश्त कर रहा हूँ।
उसकी आंखों में नमी उमड़ आई। कोई इंसान असल ज़िंदगी में इतना बड़ा अदाकार कैसे हो सकता है? इस्सा ने उसका हाथ अपने हाथ में लिया और लब भींच लिए। अंदर जो कुछ हुआ था वो बराक से पहले इस्सा जानती थी। उन्हें अपने शौहर से सख्त नफरत महसूस हुई और बेटे से मोहब्बत का ग्राफ बढ़ गया। उनका मासूम बेटा। बराक हनीफ का पेंट हाउस उन दिनों ज़ेर तामीर था। बाहर सीमेंट, बजरी और पानी के ड्रम रखे हुए थे। इस्सा बराक के साथ चलती हुई अंदर की ओर जा रही थी। बाजू उसके बाजू में डाल रखा था और किसी पार्टी से आई थी। उनका सब स्याह इम्तिज़ाज का गाउन फर्श पे फैला हुआ था। अंदर आने के बाद यूं लगा जैसे किसी बेरंग दुनिया से वो दोनों कोसों कज़ा से मेसिन किसी दुनिया में दाखिल हो गए हों। अंदर जर्द बत्तियाँ थीं और फर्नीचर बिखरा हुआ था। वो घर तैयार होने के बाद बाकायदा आंखों को हीरा कर सकता था। अच्छी जगह है बराक, इस्सा सताइश से बोली, लेकिन तुम हमारा घर क्यों छोड़ना चाहते हो?
मम्मी, मैं सिर्फ ये घर बनवा रहा हूँ, छोड़ने की बात तो कभी की ही नहीं मैंने।
वो दोनों सफ़ेद कपड़ा हटाकर एक नीले रंग के सोफे पर आकर बैठे। बराक ने एक टांग मोड़ी और दूसरा टांग नीचे झूल रही थी। जानते हो, मुझे रह रहकर ख्याल आता है कि तुम्हारे बाप से शादी करके गलती कर दी। आजकल ये ख्याल बहुत ज़्यादा आने लगा है।
हालांकि वो बहुत अच्छे शौहर हैं मम्मी।
बराक टोक गया, लबों पे हल्की मुस्कुराहट थी। वो बहुत अच्छा शौहर है, कभी मेरे साथ किसी मामले में ज़ोर ज़बरदस्ती नहीं की, कभी मुझे बेइज्जत नहीं किया, मेरे साथ कुछ बुरा नहीं किया, लेकिन वो तुम्हारे साथ गलत कर रहा है। एक वक्त था जब मुझे लगता था उसका मिल जाना बहुत है, लेकिन अब अब मैं सोचती हूँ ये बहुत नहीं था। एक बेनाम रिश्ता, एक औलाद जिसे कोई इज्जत की नज़र से नहीं देखता, और करोड़ों अरबों की जायदाद जो कभी तुम्हारा मुकद्दर नहीं बन सकेगी। मैंने बहुत गलत फैसला कर लिया बराक। ये नाम, ये ज़िंदगी, ये छीने हुए हकूक, मुझे ये सब बहुत खलता है। बराक ने गहरी सांस ली और माँ का हाथ अपने हाथों में लिया, फिर हल्का सा दबाया। ये उन दोनों को तसल्ली देने का अंदाज रहा था। तुम्हारे बाबा ने मुझसे अपनी जायदाद तक छीन ली, क्या मुझे नहीं पता वो ये सब किसके हवाले करेगा? बराक सादगी से उन्हें देखता रहा, यूं जैसे उसे थोड़ी मालूम था। तुम अपने बाबा को मिस करते हो ना?
हर चार पाँच माह बाद आ तो जाते हैं यार।
ये पूछने कि अब्दुल्ला कैसा है, कहते हुए आंख से एक आंसू टूट कर गिरा। उन्होंने कभी तुम्हें वो मोहब्बत नहीं दी जो तुम डिज़र्व करते हो। तुम्हें दुख नहीं होता? बराक लब काटते हुए चंद लम्हे खामोश रहा, फिर निगाहें उठाकर अपनी माँ को देखा।
मुझे बाबा से डर लगता है मम्मी।
उसकी आवाज़ बेहद हल्की थी।
मुझे लगता है अगर मैं उनकी कोई बात नहीं मानूंगा तो वो चार माह बाद होने वाला विज़िट चार साल में बदल जाएगा। मैं उनको खोना नहीं चाहता, लेकिन बाबा के साथ मुझे मेरे नाम से भी मोहब्बत है। उन्हें अब्दुल्ला अजीज़ है, क्योंकि वो रवायात का पासदार, एक जेंटलमैन है, क्योंकि वो एक दिन सीनियर हाकिम से शादी करेगा, क्योंकि वो मसाइल हल करना जानता है। मैं वैसा बनना चाहता हूँ, मुझे वो चाहिए जो उसके पास है, वो सब जो उसका है।
बराक, उन्होंने जैसे खोल कर उसके हाथ अपने हाथों में लिए। ये बहुत मुश्किल काम है। वो तख्त, ताज और तुम्हारी शनाख्त, उसे हासिल करना बहुत मुश्किल है। इस सब के पीछे मत जाना। वो सब अगर कोई इंसान दे सकता है तो तुम्हारा बाप है, वो नहीं दे सकता तो कोई नहीं देगा।
ओके मम्मी।
वो सहूलत से बोला, इस तरह उसे देख कर रह गई। तुम अपने बाप को साबित करना चाहते हो कि वो गलत थे और तुम सही। अब्दुल्ला ओवर रेटेड और तुम असल।
नहीं मम्मी, ऐसा कुछ नहीं है।
बकता था कासिम, तुम्हारे बाबा गलत नहीं है बराक। उन्होंने जैसे समझाने की कोशिश की हो, बराक ने हमेशा की तरह सादगी और ताबेदारी से गर्दन अस्वाद में हिला दी, मगर इसका कोई यकीन सा हो चला था कि बराक हनीफ वो नहीं है जो वो दिखाई देता है। सब्ज़ लिबास वाली औरत का चेहरा सफ़ेद पड़ गया था। औलाद के मुतल्लिक माओ के इल्हाम झूठे नहीं होते। कहानी के एक और फीके रंगों वाले मंजर में तीन लोग लॉन की कुर्सियों पर मौजूद थे। हर शय बेरंग और सर से नजर आ रही थी, यहाँ तक कि गिरगिट गुलाबी, नीले, सुरमाई और सब्ज़ फूलों के ऊपर से गुजरता हुआ गया। अपना चुना हुआ हर हर रंग उसे उस मंजर को दान किया और अब जो नज़र के सामने है वो बेहद रंगीन है।
तुम खुद उससे मिली, कैसा है वो?
हातिम नवाब अपनी बीवी से सवाल कर रहे थे। वो गहरे गुलाबी रंग की नेल पॉलिश लगा रही थी। ठीक है, अच्छा नहीं है और कुछ भूला भी नहीं। उसकी स्केच बुक में एक सुर्ख गाउन था। उसने मुझे बताया कि उसकी तरफ इंतकाम बाकी है। मुझे नहीं पता वो कौन है, तुम्हें पता होगा हातिम। उनकी दाईं तरफ बैठा बराक हमेशा की तरह ताबेदार था, खामोश भी और झुका हुआ भी। इस की बात पे हातिम बेख्तियार सीधे हो बैठे।
उसे वो याद है?
याद है, पूरी तरह याद है। उसने मुझसे कहा कि इतने अरसे से उसका ख्याल नहीं छोड़ सका। एक वजूद की नफ़ी करना फिर क़यामत होगी। वो नाखून पॉलिश पे फूंक मारते हुए बोली। बराक मोबाइल पे उंगलियां चला रहा था। वहाँ मुख्तलिफ तस्वीर थी। अब्दुल्ला ज़मान, अगली तस्वीर जीनिया हाकिम की। वो कभी एक तस्वीर देखता, कभी दूसरी। उसकी आंखों में लिखा था, परफेक्ट।
मुझे यकीन था, मुझे यकीन था अब्दुल्ला उसे नहीं भूलेगा ना छोड़ेगा। ओह अब्दुल्ला, तुम मेरा फ़ख्र हो।
फ़रत जज्बात से उनकी आवाज़ कांपने लगी। कितने अरसे बाद उनके चेहरे पर जज्बात थे।
वो जो चाहता है उसे सब दे दो इसना, उसे कारोबार में हिस्सा दो।
ये सब मेरे बराक का है, तुम उसका हक नहीं खा सकते। एक अरसा हुआ था कि वो हमारा बेटा कहना छोड़ चुकी थी। हातिम के चेहरे के तासुरात वापस कराहत हो गए। उन्होंने नज़रें उठाकर बराक को देखा।
जो मैं कह रहा हूँ वो हो जाएगा ना बराक?
उन्होंने ज़रा की ज़रा नज़र उठाकर बराक को देखा। उसकी निगाहों में हमेशा की तरह सादगी थी। दिल किस भट्टी में चलकर खाक हुआ, ये कहानी फिर सही।
जो आप कहें बाबा।
कुछ देर बाद वो उठकर चला गया तो हातिम के चेहरे पे नागवारी थी। इस औरत को उन्होंने हर तरह से खुश रखने की कोशिश की थी, मगर वो हर बार कुछ ऐसा कर देती थी कि हातिम की निगाहों में उसका अक्स धुंधला पड़ जाता था।
जो तुम्हें मिला है इतना वो बहुत ज़्यादा है। मेरा नाम एक बाइज़्ज़त लाइफस्टाइल और बराक की माँ होने की वजह से मेरी तरफ से ढेर सारी रियायत। मेरे और मेरे बेटे के मामलात में मत आया करो। मैं अच्छा शोहर बनने की कोशिश करता हूँ तो तुम भी अच्छी बीवी रहो।
ना वो चीखा ना चिल्लाया, बस अकेले में उसकी तस्हीर कर दी। इंसान के नाम पे शायद वो शैतान था, मगर वो अच्छा शौहर था। इसना चंद लम्हे खामोशी से उसके तकती रही, फिर जब बोली तो उसकी आवाज़ मुस्तहकिम थी। अब्दुल्ला के लिए इतना सब क्यों करते हो तुम? ताल्लुक क्या है तुम्हारा?
खून है वो मेरा, इससे ज़्यादा भी करूँगा।
ये टॉर्च अपने बेटे के लिए संभाल रखो। मैं जानती हूँ तुम ये सब क्यों कर रहे हो। इस फनकारी तुम्हारा प्लान साफ था, मकसूद और ज़मान को रास्ते से हटा देना, क्योंकि मकसूद तुम्हारे मुकाबले इलेक्शन जीत जाता और ज़मान की वजह से गांव में तुम्हारी साख, तुम्हारी ज़मीनें ख़राब हो रही थी। और फिर कुछ बहुत गलत हो गया, तुमने कभी नहीं सोचा था। इस सब में तुम अपनी माँ जैसी बहन खो दोगे, अपने भांजे खो दोगे और दुनिया में जो तुम्हें सबसे महबूब है उससे अपने खिलाफ कर लोगे। सब गलत हो गया ना हातिम? इस के लहजे में सजा था। कुर्सी के हत्थे पे हातिम के हाथों में लर्जिश हुई। उसके चेहरे पे किसी ने खौलता हुआ तेल डाल दिया था। ये गिल्ट और कफ़ारा है जो तुम अदा कर रहे हो। तुम्हारी भतीजी तुम्हें उससे बहुत मोहब्बत है ना? तुम उसे उसकी सबसे बड़ी खुशी अब्दुल्ला देना चाहते हो। नहीं दे सकोगे, क्योंकि अब्दुल्ला अब इंसान नहीं रहा।
वो ठीक हो जाएगा, सब ठीक हो जाएगा।
उनकी आवाज़ कहीं दूर से आती थी। चेहरे पे ढेर सारे इज़्तिराब था। कीप ड्रीमिंग डियर हबी। मेरे बेटे से उसके ख्वाब छीन कर तुम किसी और की आंखें नहीं सजा सकते। मैं ये नहीं होने दूंगी। वो कहकर उठ गई। पीछे हातिम नवाब के चेहरे पे तारीकी थी। वक्त उनके बस में होता तो उस दिन का हादसा वो बदल देते। अगला मंजर स्याह था। रात भी स्याह, लिबास भी स्याह और नशिस्तें भी स्याह। दूर दीवार ने बराक हनीफ की आंखों का रंग चुराया और अब वहाँ सुर्ख भी था।
आप समझ नहीं रहे बाबा, आप नहीं जानते वो कैसा आदमी है। वो आपके पीछे लोग भेजता है, वो आपके दिमाग के साथ खेल रहा है, अजियत देता है वो आपको।
स्याह रंग के सोफे पे टांग पर टांग चढ़ाए बैठे हातिम नवाब के सामने बैठा बराक खिखिया रहा था।
वो आपको मार देगा बाबा, वो आपको मार देगा, उसे सिर्फ इंतकाम चाहिए।
उन्होंने गर्दन पीछे की तरफ ढिलका दी। चेहरे पे ऐसी आसूदगी थी जिसकी कोई हद नहीं। लबों पे कर्ब ज़दा तबस्सुम। शैतान को रिहाई मिल रही थी, अब दी रिहाई।
मैंने एक लंबा अरसा इस वक्त का इंतज़ार किया है, मेरे नजात का वक्त।
बराक की आंखें नम थीं।
मैं आपसे बहुत मोहब्बत करता हूँ बाबा।
ज़िंदगी में पहली बार उससे कह दिया।
आज तक मैं बर्दाश्त करता रहा था कि आप मुझसे ज़्यादा मोहब्बत उससे करते हैं। आज तक मैंने अपना दिल मार कर आपका हर हुक्म माना है। प्लीज़ अब आप ये मत करें। उसकी मोहब्बत में आप मुझसे वो मत छीनें जो मुझे इस दुनिया में सबसे ज़्यादा अजीज़ है।
वो उनके घुटने से लगकर रो रहा था। हादिम चुपचाप उसका सर थपकते रहे। आंखें हनूज़ बंद थीं। वो निजात के बेहद करीब थे। बराक रो रहा था क्योंकि वो अपना नाम लेकर खुद को अपने बाप के सामने साबित नहीं कर सका था, क्योंकि वो उस इंसान को खो रहा था जिससे उससे दुनिया में सबसे ज़्यादा मोहब्बत और नफ़रत की थी।
अब्दुल्ला जो चाहे करे उसे करने देना। अगर तुम वाकई मेरे बेटे हो तो मेरे फर्मा बरदार रहना, वरना मैं रोज़े क़यामत तुम्हारी शक्ल नहीं देखूंगा।
बराक मज़ीद बुलंद आवाज़ में रोने लगा था। उसका पूरा वजूद लर्ज़ रहा था। वो ज़मीन पर हाथ मार कर बहन करता रहा।
सारी ज़िंदगी, सारी ज़िंदगी आप मेरी हक तलफ़ी करते रहे। सारी ज़िंदगी आपने मुझसे ज़्यादा मोहब्बत उसके की साथ की। आपसे सिर्फ एक चीज़ मांगता हूँ बाबा, ये मत करें, शहर छोड़ दें प्लीज़, खुद को मुझसे अलग मत करें प्लीज़। आपको खुदा का वास्ता है, मेरी हक तलफ़ी बंद करें। मैंने कभी तुम्हारी हक तलफ़ी नहीं की।
वो धीमे लहजे में उसकी तस्दीक करिए।
मैंने इस दुनिया में अगर किसी से सबसे ज़्यादा मोहब्बत की है तो वो तुम हो।
वो सीधे हो बैठे थे। बराक की हालत उन्हें अज़ियत दे रही थी।
आपने आज तक मुझे अपना नाम नहीं दिया क्योंकि तुम उस नाम के साथ भी अधूरे रहते। कर्स्ड, बिल्कुल उस मेहंदी की तरह। आपने मुझे मेरे हक से महरूम रखा। वो तख्त, वो हुकूमत मेरी थी, मैं नवाब था।
हातिम ने झुककर उसका चेहरा दोनों हाथों में भरा, थोड़ी उसके सर पे टिकाई। उनकी आंखें सबसे सुर्ख पड़ रही थीं।
ये मेरी मोहब्बत है बराक, मैं तुम्हारी हिफाजत करना चाहता था। वो लोग, तुमने उन्हें जानते नहीं। रवायात की जंजीरें तुम्हें ज़ख्मी कर देंगी मेरे बेटे। मैं तुम्हें तकलीफ़ नहीं देना चाहता था। तुम मेरा खून हो, मेरी सबसे कीमती चीज़। तुम खजाना हो मेरा।
बराक ने अपने चेहरे से उनके हाथ हटाए। उसकी आंखें अब गुलाबी थीं। हाँ, मलाल वहाँ ज़रूर था।
मुझसे मोहब्बत है तो उसे साबित करें। मुझे अपना नाम दें, मुझे मेरा तख्त दें और मुझे मेरा बाप दें, वरना बाखुदा मैं सब करके दिखाऊंगा।
मैं कभी आपको माफ़ नहीं करूँगा।
हातिम यासियत से उसे तके गए।
मैं जिनसे मोहब्बत करता हूँ वो चाहे मुझे गलत समझते रहें, मैं उनके साथ जो करूँगा वो अच्छा होगा। मेरा नाम कर्ज है, वो तख्त तुम्हें गुलाम बनाएगा, वो लोग तुम्हारे अपने नहीं हैं। और मेरा बाप, वो मुझे क्यों नहीं मिल सकता? क्यों आप उसके लिए मरना चाहते हैं?
हातिम ठंडी सांस भर कर रह गए। दिल के तहखानों में किसी ने कीलें ठोंक दी थी। दर्द सा दर्द था।
मुझे निजात चाहिए बराक, आप झूठ बोल रहे हैं।
वो चीख पड़ा, रो पड़ा।
आप सब कुछ अब्दुल्ला के लिए कर रहे हैं, आपने कभी मेरे लिए कुछ नहीं किया।
उससे आसीन से आंखें रगड़ी।
ये मेरी आज़ादी है, अब्दुल्ला मुझे मेरे गमों से निजात दिलाएगा।
उन्होंने सर को एक बार फिर सोफे की पुश्त पे गिरा दिया। लबों पे मुस्कुराहट थी, आंखों में मग़मूम सा तासुर। वो वाकई इस निजात के इंतज़ार में थे। उनके कदमों में फ़र्श पे बैठा बराक, वो अपने बाप से जुनून की हद तक मोहब्बत करता था। उसे लगा था वो अगर अब्दुल्ला की तरह रवायात का पासदार बन जाए, तख्त संभालने लगे तो उससे अपना बाप मिल जाएगा। ये सिर्फ मोहब्बत नहीं थी, ये उसकी अपने बाप से ज़िद और नफ़रत भी थी। वो उनसे मोहब्बत भी करता था और नफ़रत भी। नफ़रत की कई वजूहात थी, मोहब्बत की कोई नहीं। कई बार उससे चाहा था कि वो अपने बाप को बताए कि उसके फ़ैसले गलत थे, वो नहीं बता सका। लेकिन आज वहाँ बैठे हुए उसे यकीन था वो एक दिन हवेली में बराक हातिम नवाब बनकर जाएगा, अपना हक लेगा और अपने बाप को गलत साबित करेगा। बरसती बारिश में लहू का रंग शामिल हुआ था। आसमान से आज वो पानी बेरंग नहीं गिरा था। आज उसमें अरमानों का रंग शामिल था, महरूमियों का रंग भी। ऑफिस की राहदारियों में हरमा चाल चलते बराक हनीफ का मोबाइल बजने लगा। उससे मोबाइल कान से लगाया। सामने से उससे जो खबर मिली थी उससे बराक हनीफ की दिल से धड़कन छीन ली थी। नफ़रत मोहब्बत पे भारी थी। वो दीवानावार कैस को कॉल्स मिलाने लगा था। बाहर बारिश बरस रही थी। वो अंधाधुंध भागते हुए बाहर आया। शोफर उसकी गाड़ी पार्किंग से लेने लगा। बराक उसके लिए नहीं रुका। वो दीवानों की तरह सड़कों पे भाग रहा था। बारिश उससे भिगो रही थी। मोबाइल कान से लगा रखा था। वो बार बार कैस को कॉल्स मिला रहा था। उसे रोकना चाहता था। वो अगर आज रुक जाता तो बराक शायद कुछ कर लेता। उसे किसी भी तरह अपने बाप को बचाना था। कॉल अटेंड हो गई थी।
तुम कहाँ जा रहे हो लूसीफर?
खाली सड़क पर बारिश में भीगते हुए सवाल किया।
हम बात करते हैं, मरने वाले वापस नहीं आते, तुम उनकी खातिर जिंदगियां मत छीनो।
कैस ने उससे सवाल नहीं किया। अपने अमाल के मुतल्लिक वो बराक को खुद ही सब बता दिया करता था। जिस फैक्ट्री में वो जा रहा था वो बराक की थी, सो उसे इल्म होना कोई बड़ी बात नहीं थी।
तुम अपने साथ जुल्म कर रहे हो, तुम कातिल नहीं हो। तुम मुझे बचाना चाहते हो बराक।
वो थके थके अंदाज में सवाल कर रहा था।
हाँ, मैं चाहता हूँ तुम ये मत करो, अपने हाथ स्याह मत करो, तुम कातिल नहीं हो।
ठीक है, फिर आओ, मेरे हाथ से पिस्तौल लो और तुम उसे मार दो। तुम मुझे बचाना चाहते हो ना?
बराक चुप हो गया। उसे कैसे कहता कोई अपने बाप को नहीं मारता। कॉल कट गई। बराक उस सड़क पे तन्हा रह गया। कई लम्हे खाली उस सहने के आलम में खड़े रहने के बाद उसने एक बार फिर अपने कदमों को उठते देखा, फिर भागते देखा, फिर हो गया। रोया मगर रुका नहीं। लोग मुड़ मुड़ कर उसे देख रहे थे, उसे पागल समझ रहे थे, मगर वो बस एक बेटा था। वो जिसे सारी ज़िंदगी अपने बाप से मोहब्बत नहीं मिली, जिससे हमेशा दिल मारा था, जिससे उस आदमी को बचाना था, जिससे वो सख्त नफरत करता था, क्योंकि वो उसे दिखाना चाहता था वो काबिल है। वो कीचड़ में लुटरा पूरी तरह से भीगा हुआ। जब फैक्ट्री पहुंचा बहुत देर हो चुकी थी, बहुत देर। फर्श पे खून था। बराक घुटनों के बल बेसांस होकर फर्श पे गिरा। कोई कुर्सी पे पड़े वजूद के जिस्म से रस्सियाँ हटा रहा था, कोई तस्वीर खींच रहा था। बराक ने देखा लोग स्ट्रेचर पे उसके बाप के वजूद को डाल रहे थे। वो रोए गया, बस रोए गया। कोई उसका कंधा थपक रहा था, कोई उसे उठा रहा था। वो उसकी टीम थी, उसके वकील। उन्हें मालूम था बराक को खून से डर लगता है। उन्हें ये नहीं मालूम था आज ये खून उसके बाप का है। वो बच्चों की तरह चेहरा हाथों में छुपाए बिलख रहा था। लाश ले जाई गई, police ने पैसे ले लिए। आधा सच छुप गया, आधा छुपा दिया गया। बराक हनीफ की दुनिया तह बाला हो गई थी। उसका बाप वो वाहिद रिश्ता था जिससे बराक दीवानों की तरह मोहब्बत करता था। कई दिन बाद दिल के हाथों मजबूर होकर उसने बलूचिस्तान का सफ़र तय किया। एक दिन की लंबी मुसाफत के बाद वो बिलाखिर अपने बाप के गाँव आ चुका था। उसका बाप दो बार पहले उसे यहाँ लाया था। मामलात सिर्फ उसके दादा और चचा लोगों के दरमियान तय हुए और दोनों बार वो नामुराद वापस लौट गए। बराक समझ नहीं पाया था कि उससे कबूल न करने की वजह क्या थी। बशर वहाँ रहना नहीं चाहता था। उस हवेली में कोई दूसरा मर्द था नहीं, फिर भी कोई उसे कबूल करने को तैयार क्यों नहीं था। उस रोज़ वो बढ़ती सुबह में अपने बाप की कब्र पर बैठे हुए उससे घुटने सीने से लगा रखे थे और चेहरा उन पे टिका रखा था। उसकी आंखों में नमी थी। कब्र पे ताज़ा फूलों का एक गुलदस्ता भी था। बराक ने आंखें झपकी तो चंद आंसू टूट कर चेहरे पे फिसल गए। लबों से सर्द सी आह खारिज हुई।
मैं बकवास कर रहा था बाबा, मुझे आपसे कोई नफरत नहीं है। I am sorry, मैं आपका फर्मा बरदार रहना चाहता था। आपकी ज़िंदगी के आखिरी दिनों में जो कुछ मुझसे हुआ मुझे उसके लिए माफ़ कर दें। मुझे एक पल के लिए सुकून नहीं आ रहा। तुम्हारी जुर्रत कैसे हुई अपना नापाक वजूद यहाँ लाने की?
एक गरजदार आवाज़ से बराक ने मुड़कर देखा। आलम नवाब, बराक के दादा, कहर भरी नज़रों से उसे देख रहे थे। उनके आसपास लोग थे, गार्ड थे।
यहाँ से दफ़ा हो जाओ, इससे पहले मैं यहाँ से तुम्हारा जनाजा उठवाऊं।
बराक चुपचाप उन्हें देखता रहा।
मेरे बाबा की ख्वाहिश थी कि मैं उनका छोड़ा हुआ तख्त संभालूं। वो कोशिश नहीं कर सके, कह नहीं सके, मगर मैं जानता था मुझे उनकी ख्वाहिश पूरी करने दे।
उनकी आंखों में आंखें गाड़े वो लजाजत से कह रहा था, झूठ सच की आमाइश के साथ।
तुम्हारा बाप मट्टी हो गया है, और अगर वो ना भी हुआ होता तो तुम्हारी ये औकात नहीं थी कि तुम गैर औरत और घटिया माँ की औलाद को हम हमारा तख्त नशीन बनाएं।
तेज से उनका लहजा कपकपाने लगा था। उनके साथ खड़े लोगों ने बेख्तियार उन्हें राम करना चाहा।
यहाँ से दफ़ा हो जाओ और दोबारा यहाँ कदम रखने की जुर्रत न करना। हमें तुम्हारी कोई ज़रूरत नहीं है, और अगर ज़रूरत पड़ गई तो?
वो उठा और उनके करीब आकर रुका। आंखें उनकी आंखों में डाल रखी थीं। वो आंखें बिल्कुल एक जैसी थीं।
और अगर ज़रूरत पड़ गई तब भी हम तुम पे और तुम्हारे वजूद पे लानत भेजेंगे। हमारा वारिस सिर्फ और सिर्फ बशर है।
बराक चंद लम्हे उन्हें देखता रहा। उसे हंसी आई थी। वो जिस पोते को झुटला रहे थे, अगर एक बार उसके साथ आईने के सामने खड़े होकर देख लेते तो उससे शर्म आती। वो बिल्कुल उनके जैसा ही तो था।
मैं आपसे वो सब वापस लेने आऊँगा जो मेरा है, जो मेरा बाप मुझे नहीं दे सका। मेरे वापस आने का इंतज़ार कीजिएगा।
लंबे लंबे टक भरते वो वहाँ से चला गया था। नफ़रत, बेसुकून और इंतकाम, ये वो जज्बात थे जो वो लेकर गया था, और आज लंबे वक्त बाद वो उन्हीं जज्बों के साथ वापस भी आया था। खिड़की में खड़ी लड़की का सांस सीने में कहीं अटक कर रह गया था। वक्त जैसे साकिन हो गया था। वो टकटकी बांधे गली में खड़े उस मर्द को देख रही थी। अब्दुल्ला भी उसे देख रहा था। लड़की के अपने को अठारह बरस की छोटी लड़की आकर खड़ी हुई थी। अपनी बहन की जामिद निगाहों की तकलीफ में देखा तो उसके चेहरे पे मुख्तलिफ तासुर था। हैरानी, जोश, खुशी। वो चंद लम्हे मुंह पे हाथ रखे बेयकीनी से नीचे देखती रही। ज़ैनी, तुम तुम जानती हो ये कौन है? उसकी आवाज़ से वाज़ेह जोश था। वो जैसे यकीन न कर पा रही हूँ। अब्दुल्ला, सीने के लब बेआवाज़ फड़फड़ाए। ओ गॉड, कैस गंभीर, दी कैस गंभीर। उसके बरक्स उसकी बहन अब जोश से, खुशी और एक्साइटमेंट से खड़ी खिड़की से हाथ हिला रही थी। इस मुल्क का सबसे मशहूर फैशन डिज़ाइनर है ये। हमने पिछले साल इसका एक इंटरव्यू भी देखा था ना। अल्लाह अल्लाह, जाओ बशर से कहो इसको प्लीज़ घर लेके आए, प्लीज़ जाओ ना। वो उसका बाजू झुंझोड़ रही थी। सीनिया ने कोई हरकत नहीं की। वो किसी शौक के ज़ेर असर थी। ये इसके पीछे कौन खड़ा है? गूंजो पूरी तरह से खिड़की के सामने आकर खड़ी हुई, ऐसे कि जीनिया हाकिम अब अब्दुल्ला को नहीं देख सकती थी। ये तो बराक हनीफ है ना, बीक्यू का मालिक। ओ खुदाया, ये कैसे में पार्टनर है? वो जीनिया और अब्दुल्ला से बेखबर अपनी रूह में कही जा रही थी। फिर उससे पलट कर उसे देखा। मैं जाकर इसे अंदर बुला कर लाती हूँ। अब्बा से कहेंगे मुसाफिर है, पानी पीने आया है। या अल्लाह, मैं कितनी लकी हूँ। दी कैस गंभीर, ओ माय गॉड। वो जोश से चीखती कमरे से बाहर की तरफ भागी। जीनिया हिल भी ना सकी, मगर उससे अब्दुल्ला को हिलते हुए देखा। उसके वजूद में जंबिश हुई थी। उसकी आंखों का हिस्सा वो उसी मलाल के साथ वापस जा रहा था। उसका हर हर कदम अपने दिल को चीरता महसूस हुआ। हर शय, हर मामला उसके हाथों से फिसल रहा था, फिसल चुका था। ग्वादर की सारी रेत उसके हलक में आकर फंस गई थी। वो दरवाजे तक आई, गेट खोलकर बाहर झांका तो वो जा रहा था। गूंज उससे बुलाना चाहती थी, मगर बुला नहीं सकी। वो तेज़ से इस कदम लेते हुए आगे बढ़ता जा रहा था। वो गलियाँ उसे अपना दम घोंटती हुई महसूस हो रही थी। वो ओमानी दौर की बेलकुनी जैसे उस पर हंस रही हो। समंदर की नम हवाएं उसे गमज़दा लगी। गाड़ी में आकर बैठने तक उसका सारा बदन कांपने लग गया था। दूसरी तरफ से बराक गाड़ी में आकर बैठा।
गाड़ी चलाओ।
उसका चेहरा सफ़ेद पड़ रहा था, आवाज़ में लर्जिश थी, शौक यकीन में बदल रहा था।
कहाँ जाना है? पीसी चलो।
खुश्क लबों पे ज़ुबान फेरते हुए कहा,
यहाँ से चलो, इस्लामाबाद चलें।
कैस ने शौक की निगाहें अपने हाथों पे मरकूज़ कर ली। उसका हाथ लरज़ रहा था। पैनिक अटैक, ओ नो। गर्दन और सीना पसीने से भीग गया था।
इतनी आसानी से ये शहर और उसे नहीं छोड़ूंगा। पीसी चलो। तुम वहां चलकर गम मनाना चाहते हो तो फिर सही है।
बराक ने गाड़ी को मोड़ा और अगले ही लम्हे वो गाड़ी सन से भगा कर ले जा रहा था। कैस ने नशिस्त की पुश्त से टेक लगा ली। उसकी आंखें जल रही थीं, उसका दिल जल रहा था। क्या क्या था जो उसे याद आया था।
मैं तुम्हारे फादर से मिलना चाहता हूँ।
कराची अस्पताल में उसके बाप से नहीं मिल सका था, मगर मगर वो मिला भी था। लेकिन फरेब का वो कौन सा पर्दा था जो उसकी आंखों के आगे आ गया था।
मैं छोड़ आता हूँ।
वो ज़ख्मी चेहरे वाली लड़की उसके घर के लॉन में बैठी थी। कैस अपने घर की बैल्कनी में खड़ा था। उसने अपनी मंगेतर को फ़ोन मिलाया, कॉल अटेंड कर ली गई। उसकी बात भी हो गई। उसकी मंगेतर अपने घर में थी। ये लॉन में बैठी लड़की कोई और थी। वो फरेब था या ये
ये छोटे शहरों से आए गरीब बच्चे, इनको झेलना बहुत मुश्किल होता है कैस।
वो हॉस्टल के बाहर सीनियर को छोड़ने आया था जब अफरोज़ा बेगम ने उससे ऐसा कुछ कहा था। वो वहाँ भी उसके हक में बात कर आया था। वो जो उसे अपना लेसर वर्जन लगा करती थी, वो तो कोई गैर थी। वो जैसा भी था, अपनों को धोखा तो नहीं दिया था। उससे कभी करीबी लोगों को फरेब में तो नहीं रखा था। वो सब कुछ हो सकती थी, मगर उसके तसव्वुर वाली अच्छी लड़की नहीं। उसका दिल बहुत बुरी तरह टूटा था।
दुनिया स्याह और सफ़ेद है हबीब, और तुम मुझे सुरमाई तक नहीं दिखा रही।
खंजर कोई पीठ में घोंप दे तो बस तकलीफ़ होती है। कोई सामने खड़े होकर आंखों में आंखें डालकर सीने में छुरी मारे तो सिर्फ दर्द नहीं होता, इंसान रूह समेत घायल हो जाता है। वो औरत जो मौत के दहाने पर थी और कैस उसे बचा कर लाया था, वही औरत उसे मारने के दर पे थी।
तुम्हें नहीं लगता ये कोई इत्तेफाक नहीं है, या फिर सारी दुनिया के इत्तेफाक तुम्हारे साथ ही होते रहे हैं?
मकसूद उसके सामने बैठे कह रहे थे। स्टडी में मिलकर अंधेरा था। कैस उन्हें जीनिया के मुतल्लिक बहुत कुछ बता रहा था। उनकी आंखों का वो तासुर कैस उससे नहीं समझ पाया था, मगर आज आज हर पहेली सुलझ गई थी। वो जानते थे, वो सब जानते थे, और अगर कोई अनजान था तो सिर्फ और सिर्फ कैस गंभीर था। वो कितने लोगों से बेवकूफ़ बनता रहा, उसकी गिनती भूलने लगी।
तुम कहती हो तो यकीन कर लेता हूँ मलका।
उसकी ज़िंदगी के पूरे दिनों की साथी वो वाहिद लड़की जिसके लिए उसने सब अच्छा चाहा था, वो शेजल सिंसन जिसे उससे बराक जैसे शख्स से बचाया, क्या वो भी झूठ थी? सरापा झूठ।